दोस्तों, रानी जो कालकूट माता की सवारी का नाटक कर रही है, उसका सीधा साधा मतलब है कि कैसे भी करके राधिका को इस घर से भगा दिया जाए। लेकिन हमारी राधिका दिखने में ही भोली भाली है, लेकिन वह बहुत ही होशियार है और वह किसी भी हालत में अपने घर को, मतलब बंसल फैमिली को तोड़ना नहीं चाहती है। हम जानते हैं कि राधिका को मालूम है कि रानी यह सब नाटक कर रही है और राधिका के पास इस सब के सबूत हैं, लेकिन वह सबूत अभी बंसल फैमिली को नहीं दिखा पा रही है, क्योंकि वह जानती है कि मेरा अभी कोई विश्वास नहीं करेगा और अभी दिव्यम जी ही मेरा साथ दे रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि वो भी मुझसे नाराज़ हो जाए। तो अब रानी जानबूझकर राधिका से इतनी बड़ी परीक्षा ले रही है कि वह कावड़ में एक और सुजाता और एक और जग्गू को बैठाल कर बंसल हाउस से मंदिर की ओर ले जा रही है। लेकिन हम आपको बताते हैं, अब अगला ट्विस्ट ये है कि जब राधिका बड़ी मुश्किल से कावड़ तो उठा लेती है, क्योंकि दोनों का वजन बहुत ज़्यादा होता है और कावड़ उठाकर चलने लगती है। अब राधिका बहुत थक रही है, बहुत परेशान हो रही है अब। लेकिन एक बात यह है कि रानी ने बोला है कि मंदिर तक ले जाना है, लेकिन अभी यह नहीं बताया है कि मंदिर कहाँ है। और राधिका चलते चलते परेशान हो गई है, लेकिन अभी तक मंदिर नहीं आया है। और बीच में पूरे परिवार के लोग हैं, साथ में दिव्यम है। दिव्यम सभी के साथ में इस बात का विरोध कर रहा है कि राधिका बस तुम यहीं रुक जाओ, अब तुम्हें कहीं आगे नहीं जाना है, क्योंकि अभी तक मंदिर का कोई पता नहीं है कि किस मंदिर जाना है और तुम्हें कितने किलोमीटर तक इस प्रकार चलना होगा। तो यह बात सुनकर बड़ी दादी राधिका और दिव्यम को डांट देती हैं और कहती हैं कि तुम्हें कालकूट माता की पूरी पूरी बात माननी है, तुम कालकूट माता की आज्ञा के बीच में ना आओ। बेचारा दिव्यम भी जानता है कि यह सब नाटक चल रहा है, लेकिन बड़ी दादी की वजह से कुछ कह नहीं पा रहा है। दोस्तों, आप अपकमिंग ट्रैक में देखेंगे कि जब राधिका वह कावड़ उठाने लगती है तो दिव्यम उसका विरोध करता है और बड़ी दादी वहीं पर दिव्यम को एक झन्नाटेदार तमाचा मार देती हैं। फिर बड़ी दादी खुद रोने लगती हैं और कहती हैं कि दिव्यम बेटा, तू इतना बड़ा हो गया, मैंने तुझे कभी बचपन से लेकर जवानी तक तेरे ऊपर हाथ नहीं उठाया, लेकिन तू आज माता की आज्ञा के बीच में ना आ, क्योंकि जो माता ने आज्ञा दी है वह राधिका को पूरी करनी होगी। अब बेचारा दिव्यम की आंख से आंसू आ जाते हैं, क्योंकि वह जानता है कि रानी यह सब नाटक कर रही है, लेकिन रानी के नाटक पर प्रभा दादी और सुजाता और साथ में कविता कली बहुत ज़्यादा विश्वास कर रही है और जो रानी कह रही है वह वे सब कर रहे हैं, साथ में करवा रहे हैं। और एक और सुजाता के मन में यह खुशी हो रही है कि चलो किसी न किसी न किसी बहाने राधिका को तकलीफ तो मिल रही है, क्योंकि सुजाता भी राधिका को नहीं चाहती है। यदि आप लोग भी यही चाहते हैं कि राधिका तकलीफ में ना रहे, राधिका जल्दी रानी का भांडा फोड़ दे। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में I love राधिका लिख दीजिएगा।